नमस्कार, यूरो 2020 का बस अब कुछ ही दिनों में आगाज़ होने वाला है और यूरोप की टॉप 24 टीमें इस प्रतियोगिता में मशक्क़त करती हुई दिखेंगी। इसीलिए मैं इस यूरो को यूरोप का विश्व कप मानता हूँ, क्योंकि टॉप यूरोपियन टीम्स खेलती हुई दिखेंगी इस प्रतियोगिता के अंदर। मैं और Raman Bhanot और थोड़ी सी चर्चा कर लेते हैं इस टूर्नामेंट के एक स्पेसिफिक ग्रुप के बारे में, और उस ग्रुप को मैं कहूँगा Group of Death. कई बार कहते हैं ना, जब बड़ा टूर्नामेंट होता है तो टीम्स के लिए बड़ा अनिवार्य हो जाता है कि वो ड्रॉ उनके फेवर में है या नहीं, किन टीम्स के साथ किस ग्रुप में वो ड्रॉ करी जाती हैं। और कई बार ऐसा देखने को मिला है कि कुछ बेहतरीन टीम्स एक बहुत टफ ग्रुप में ड्रॉ हो जाती हैं और उसके बाद आगे प्रोग्रेस कर पाना टूर्नामेंट के अंदर मुश्किल हो जाता है। तो मुझे लगता है इस यूरो 2020 के अंदर जो मैचेस जो खेले जाएंगे, जो 24 टीम्स हैं, चार चार टीम्स ड्रॉ करी गई हैं ग्रुप्स के अंदर, छः ग्रुप्स हैं और जो मैचेस हैं वो 11 अलग वेन्यूज़ पे खेले जाएंगे। लेकिन ग्रुप्स की बात करते हैं, Group F जो छठा ग्रुप है ना, वो मेरे हिसाब से इस टूर्नामेंट का Group of Death होने वाला है। वो वजह उस बात की क्या है वो भी मैं आपको बता दूं, क्योंकि उस ग्रुप के अंदर जो टीम्स ड्रॉन है ना, वो अपने आप में ही दिग्गज टीम्स हैं। क्योंकि Group F के अंदर ड्रॉन है Portugal, जो कि 2016 की यूरो चैंपियंस हैं, तो डिफेंडिंग चैंपियंस उस ग्रुप के अंदर, और साथ ही साथ उसी ग्रुप में France भी ड्रॉन है, जो कि 2018 की विश्व कप विजेता टीम रही है और दो बार यूरो इससे पहले जीत चुकी है। एक बहुत ही सुदृढ़ कंपटीशन देने वाली टीम है। और याद रखिए 2016 का जो फाइनल था वो Portugal और France के बीच ही खेला गया था। तो दो टफ टीम्स इस Group F के अंदर, और तीसरे जो जो टीम है जो ड्रॉ करी गई है उस Group F के अंदर वो है Germany. एक ऐसी टीम जो सबसे ज़्यादा, या मैं ये कहूँगा कि जॉइंट मोस्ट सक्सेसफुल टीम है जहाँ तक खिताबों का सवाल है यूरो के। तीन बार यूरो का खिताब जीत चुकी है Germany, तीन बार Spain ने भी जीता है, याद रखिए, इसीलिए मैंने कहा जॉइंट मोस्ट सक्सेसफुल टीम। लेकिन तीन बार फाइनल्स तक भी पहुंचने वाली टीम है वेस्ट Germany. और Germany ओवरऑल अगर बात करें तो, तो Germany भी इस Group F के अंदर ड्रॉन है। और चौथी टीम जो है वो टीम है Hungary. और आप Hungary को जनरली ऑन पेपर हल्के से आंकते हैं, हल्के में आंकते हैं, कहेंगे कि ठीक है इतनी बड़ी टीम नहीं है, पर मैं आपको याद दिला दूं कि लेट नाइनटीन सिक्सटीज़, सेवेंटीज़ और अर्ली एट्टीज़ तक Hungary की जो टीम थी एक काफ़ी मजबूत कंपटीशन मानी जाती थी और यूरो के अंदर दो उन्नीस सौ चौंसठ में तीसरे स्थान पर फिनिश किया था Hungary की टीम ने। और 2016 के टूर्नामेंट के अंदर भी बता दूं तो राउंड ऑफ 16 तक पहुंची थी Hungary की टीम, तो उनको आप हल्के से ना आके तो बेहतर रहेगा। और जल्दी से मैं आपको बाकी जो तीन दिग्गज टीमों के मैंने नाम लिए, Portugal, France और Germany, इनके बारे में कुछ दिलचस्प किस्से भी बता देता हूँ। Portugal 2004 के यूरो फाइनल में भी पहुंची थी और 2004 का वो फाइनल जो है ना, मेरे जहन में एक याद ज़रूर लेकर आता है, क्योंकि उस समय जो फाइनल था उसको जब रिले किया गया पब्लिक ब्रॉडकास्टर के के जो नेटवर्क, जो नेशनल नेटवर्क है, तो उनका जो प्री और पोस्ट शो था उस मैच से पहले और बाद, वो शो मैंने होस्ट किया था। और उस फाइनल के अंदर पोर्चुगल का सामना हुआ था ग्रीस से, और अपने घर पे खेलते हुए पोर्चुगल जो कि होम फेवरेट थी और pre fan pre match fan favourite team थी कि विजयी रहेगी, उसको ग्रीस ने एक शून्य से हरा दिया था। और क्रिस्टियानो रोनाल्डो, एक बड़े युवा क्रिस्टियानो रोनाल्डो और अनुभवी लुइस फीगो उस पोर्चुगल के लाइनअप में शामिल थे। लेकिन कहते हैं ना, ज़िंदगी का जो घेरा है वो गोल है। 2016 के अंदर जब मैं प्राइवेट ब्रॉडकास्टर के लिए हिंदी कमेंट्री कर रहा था यूरो की कवरेज के लिए, तो क्रिस्टियानो रोनाल्डो और पोर्चुगल 2016 के अंदर खिताब जीतने में आखिरकार कामयाब हो ही गए। उस प्रतियोगिता के अंदर एक और दिलचस्प बात यह रही थी कि फाइनल में क्रिस्टियानो रोनाल्डो चोटिल हो गए थे और 25वें मिनट में उनको सब्सटीट्यूट करना पड़ा था, और उनकी गैर मौजूदगी में एक्स्ट्रा टाइम में जाके फिर पोर्चुगल ने फ्रांस को फ्रांस में खेलते हुए ले ब्लूज़ को हराया था और होम फैंस को डिसअपॉइंट किया था फ्रांस के। वहीं पोर्चुगल में खुशी की लहर दौड़ गई थी। पर क्या वो दोबारा इतिहास दोहरा सकते हैं? मुझे लगता है पोर्चुगल के पास कुछ अच्छे खिलाड़ी हैं इस दो हज़ार बीस यूरो ट्वेंटी ट्वेंटी की अगर जहाँ तक टूर्नामेंट का सवाल है, उसके नाम का सवाल है, भले 2021 में हो रहा है एक साल के अंतराल के बाद कोविड के चलते, तो उनके पास खिलाड़ी हैं ब्रूनो फर्नांडिस जैसे खिलाड़ी, बर्नार्डो सिल्वा जैसे खिलाड़ी, जोटा जैसे खिलाड़ी जो इन फॉर्म चल रहे हैं। मुझे लगता है अकेला दारोमदार क्रिस्टियानो रोनाल्डो के ऊपर ही नहीं रहेगा, बल्कि इन और खिलाड़ियों के ऊपर रहेगा जो अपने पीक फॉर्म में हैं इस समय। वहीं फ्रांस की टीम बहुत सेटल्ड लग रही है मुझे लगता है, क्योंकि जो 26 का स्क्वाड चूज़ कर सकते थे उसमें से 14 खिलाड़ी वो हैं जो 2018 के विश्व कप विजेता टीम का हिस्सा थे। तो एक बड़ा सॉलिड बैकबोन लेकर फ्रांस की टीम आ रही है इसमें। और Germany जाते जाते उनकी थोड़ी सी और चर्चा कर लेता हूँ। भले ही रिसेंट टाइम्स में उनके जो रिजल्ट्स हैं उनके हक में नहीं गए हैं और 25 साल हो गए हैं उनको, उन्नीस सौ छियानवे में आखिरी बार उन्होंने यूरो का खिताब जीता था। क्या जोकिम लो जो उनके कोच हैं, जो नेशनल कोच हैं, उनको अलविदा कहेगी Germany इस प्रतियोगिता के बाद? क्या जाते जाते एक बेहतरीन फेयरवेल गिफ्ट दे सकते हैं जोकिम लो को और Germany के फैंस को ये Germany की टीम? ये तो समय बताएगा। पर ये Group F जो है ना, Group of Death है, वह काफ़ी दिलचस्प रिजल्ट्स इसमें देखने को मिल सकते हैं।